नमस्कार हमारे चटोर यात्री फैमली, वेलकुम टो वर नियू ब्लॉग इस बनारस के ब्लॉग में हम आपको बताएंगे कि आपको बनारस में क्या ऐसी चीज़े हैं जो बिल्कुल भी मिस नहीं करनी है So, here we go काशिव विश्वनात मंदर, बारजोतिर लिंगो में से एक, ये मंदर अपने आप में ही दर्शनी अस्थल है मंदर में कोई भी गैजेट या समान अलाव नहीं है, तो इसे आप किसी भी प्रशाद की दुकान पे समिट कर सकते हैं यार बनारस में कुलेड में सर्व करी हुई गर्मा गरम और कड़क चाए नहीं पी तो यार अपने सब कुछ मिस कर दिया बनारस के 84 घाटों के बारे में जो जानने का मज़ा बोट राइड के दौरान है उसकी तो बात ही अलग है आपको हमारी वीडियो अच्छी लग रही हो तो सब्सक्राइब का बेटन दवाना ना भूले आप बोट हायर करते हैं तो बोट की प्राइसिंग 500 रुपीज से 5000 रुपीज तक है और अगर आप शेरिंग में जाते हैं तो उसका प्राइस 100 रुपीज पर परसन है ठंडी के समय में मिलने वाले ही मलईयों का लुफ्त आप जरूर उठाए हमारी इस लिस्ट में डेक्स है राम नगर फोर्ट बी एच यू से सिर्फ तीन से चार किलोमेटर की दूरी पे है आपका राम नगर फोर्ट जहां आप आप आटो या कैपसल से 15 मिनिट में पहुँ पी है तो राम नगर फोर्ट आपके लिए बेस्ट है यहां आपको विंटेज कार्ज रोयल पाल की पुरानी बंदू के हुक का और मेड़ल पीरियट की कॉस्ट्यूम जैसी चीज़ें दिखाई देंगी पूरे भारत में अगर आपको थोड़ा टैंगी थोड़ा चट पिटा और थोड़ा नमकी तमाटर का चाट टेस्ट करना है तो वो सिर्फ आपको बनारस में मिलेगा नेक्स्ट है घाट्स मैं एक्स्प्लीन नहीं कर सकता है यह कितना व्यूटिफुल है शैद से मेरा कैमरा नहीं कैप्चर कर पा रहा बट यह मैं बनारस में हूँ और बहुत ही ब्यूटिफुल है दम शान्त आर्ती की हलकी हलकी आवास और बहुत सारे नाव बहुत ही आसम लाज़ बनारेस की गंगा आर्ती एक लाइफ टाइम एक्सपीरिंस है हमारी इस लिस्ट में लास्ट में है बनारेस की शान बनारेसी पान आर्ती की शान बनारेसी पान बनारेसी आसम लाइब बनारेसी आसम लाइब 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 लाइब